तो दोस्तों Nainital झील का ये प्यारा सा नज़ारा आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। इसी के साथ साथ आज मैं पहुँचा हूँ nayna devi mandir, जो कि आपके Nainital में है। काफ़ी प्यारा मंदिर माँ का ये, और इसी के साथ साथ ये काफ़ी प्रसिद्ध शक्तिपीठों में से एक माना जाता है। तो एक बार फिर से welcome है आप सभी दोस्तों का आज एक नई वीडियो में। दोस्तों आज मैं बताऊंगा आपको Nainital के nayna devi mandir के बारे में। इसी के साथ साथ आप ये Nainital झील का, नैनी झील का ये प्यारा सा नज़ारा आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। जब भी आप लोग Nainital आओ तो ये नैनी झील का भी आप यहाँ पे लुत्फ़ उठा सकते हो। और काफ़ी प्यारी प्यारी जो है नाव भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। और इसी के साथ साथ आप शाम का ये नज़ारा Nainital का ये nayna devi mandir का यहाँ पे देख सकते हैं। काफ़ी प्यारी लाइटिंग जो है शाम के समय यहाँ पे मार्केट में रहती है और पास में ही जो है आपका nayna devi mandir है। शाम को जो है Nainital मार्केट में थोड़ा इस तरह की जो है चहल पहल यहाँ पे रहती है। और इसी के साथ साथ ये प्यारा सा दरबार माँ नैना देवी का सीधा Nainital से माँ नैना देवी के मंदिर में जैसे ही आप लोग प्रवेश करोगे तो यहीं पे आपको हमारे बजरंगबली के सामने दर्शन होंगे। इसी के सामने आप नैना देवी का ये प्यारा मंदिर यहाँ पे देख सकते हैं। माँ नैना देवी के जो ये प्यारा मंदिर है, इसके बारे में कहते हैं कि माता सती के यहाँ पे दोनों नयन यहीं पे गिरे थे, जिस कारण यहाँ पे माता नैना देवी को यहाँ पे पूजा जाता है और माता सती के यहाँ पे दो आंखों के रूप में जो है पूजा की जाती है। तो ये प्यारा सा नज़ारा आप मंदिर का यहाँ पे। और इसी के साथ साथ आपको मंदिर के पास में यहाँ पे 10 अवतार यहाँ पे देखने को मिलेंगे। सारे 10 अवतार आपको काफ़ी प्यारे अच्छे तरीके से यहाँ पे दर्शन कर सकते हैं आप लोग यहाँ पे। और 10 अवतार के दर्शन करने के बाद ये आपको मंदिर के आंगन में इस तरह से हमारे प्यारे महादेव जी की ये शिवलिंग के साथ साथ यहाँ पे मॉर्निंग का ये नज़ारा यहाँ पे माँ nayna devi mandir का आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। और जब भी आप Nainital आओ तो माँ नैना देवी के मंदिर के साथ साथ Nainital और इसी के साथ साथ आप यहाँ पे नीम करौली बाबा के दर्शन भी कर सकते हो। तो जो कि वीडियो के लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे दे दिए है, तो आप लोग वहाँ जाके भी विजिट कर सकते हो मेरी वीडियो में। इसी के साथ साथ आप शाम के समय जो है Nainital मार्केट के पास ही आपको इस तरह से यहाँ पे बगल में ही nayna devi mandir के पास इस तरह से प्यारा सा ये गुरुद्वारा नजर आएगा।